Hello everyone, welcome to Sindhu classes. Sindhu classes में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम करेंगे दक्षिण भारत के इतिहास का एक महत्वपूर्ण क्विज, जिसमें 150 प्रश्न रहेंगे। ये वंश कहाँ थे और क्या स्थिति थी। अब देखिए, वातापी के चालुक्यों को हम डिस्कस करेंगे, जिसमें पांच राज्यों के बारे में हमें पढ़ना है। पुलकेशिन प्रथम, पुलकेशिन द्वितीय, विक्रमादित्य प्रथम, विक्रमादित्य द्वितीय और कीर्तिवर्मन द्वितीय। ये शासक थे जिनके बारे में ये क्विज है। देखिए, मैं आपको तीन सेकंड का समय दूंगा और आपको आंसर करना है, फिर मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। तो बताइए, पूर्वकालीन पश्चिमी चालुक्यों की राजधानी क्या थी? तो देखिए, अभी मैंने आपको बताया कि यहाँ पर पल्लव थे तमिलनाडु क्षेत्र में, पल्लव, और वातापी शाखा थी कोंकण क्षेत्र में यहाँ पर चालुक्यों की, और इन्होंने पल्लवों से बेंगी का क्षेत्र छीन लिया। तो यहाँ शुरू हो जाती है बेंगी के चालुक्य। तो इतिहासकारों ने ये जो बेंगी के चालुक्य हैं, इनके पश्चिम में थे ये वातापी शाखा, तो इन्हें कहा गया पश्चिमी चालुक्य, इसी कारण कहा गया। और पूर्वकालीन क्यों कहा गया? क्योंकि सबसे पहली थी, सबसे पहली चालुक्यों की शाखा थी, इसलिए इन्हें पूर्वकालीन चालुक्य कहा गया। तो पूर्वकालीन पश्चिमी चालुक्यों की राजधानी क्या थी? तो देखिए, मदुरै, हमने देखा संगम साहित्य में मदुरै थी पांड्यों की राजधानी, ये नहीं है। वैजयंती ये थी कदम्बों की राजधानी जो कोंकण क्षेत्र में थे चालुक्यों से पहले। मान्यखेत ये वंश जो राष्ट्रकूटों की राजधानी है, मान्यखेत, इसे मान्यखेट भी कहते हैं, गुलमर्गा की पहचान मान्यखेत से है, तो राष्ट्रकूटों की राजधानी है, ये नहीं हो सकता। तो बादामी, इसे वातापी भी कहते हैं, दोनों एक ही है, बादामी या वातापी। अगला प्रश्न है, शासक बनने से पहले चालुक्य किस वंश के सामंत थे? बताइए। तो शासक बनने से पहले चालुक्य कदम्बों के सामंत थे, मैंने भी बताया, जिनकी राजधानी वनवासी थी। अगला प्रश्न है, बादामी से प्राप्त अभिलेख में हारित पुत्र या मानवीय गोत्र शब्द का उल्लेख किस राजवंश के लिए किया गया है? बताइए। तो ये किया गया है चालुक्यों के लिए, वातापी के जो चालुक्य थे उनके लिए। चालुक्य वंश का संस्थापक कौन था? बताइए। तो देखिए, दंतीदुर्ग राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक था, विजयालय चोल वंश का संस्थापक था, उस चोल वंश को जिसको नौवीं शताब्दी में शुरू किया गया था। यहाँ संगम साहित्य के चोल वंश की बात नहीं हो रही है, ये पुनर्स्थापना की थी विजयालय ने। और सिंह विष्णु ये पल्लव वंश के संस्थापक थे, पल्लव, जो कि इनके समकालीन थे चालुक्य वंश के। और चालुक्य वंश के संस्थापक कौन थे? पुलकेशिन प्रथम, इन्होंने की थी चालुक्य वंश की स्थापना। तो देखिए, अगर आपको ये क्विज पसंद आए तो Sindhu classes को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि भविष्य में आप नोटिफिकेशन को मिस ना करें। और अगर आपको पीडीएफ चाहिए इस क्विज की तो हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए Sindhu classes के नाम से, और वहाँ से आप पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, चालुक्य शासक पुलकेशिन द्वितीय ने राजा हर्षवर्धन को नर्मदा नदी के तट पर पराजित किया था। हर्षवर्धन थानेसर के राजा थे और कन्नौज के शासक भी थे, बाद में कन्नौज भी इनके अधिकार में आ गया था। तो इस बात की जानकारी कहाँ से मिलती है बताइए? तो इसकी जानकारी मिलती है ऐहोल अभिलेख से। बहुत ही महत्वपूर्ण अभिलेख है ऐहोल अभिलेख। इसके नीचे देखिए उत्तर मेरूर अभिलेख लिखा है, ये अभिलेख चोलों से संबंधित है। आगे हम इसके बारे में पढ़ेंगे, लेकिन आपको यहाँ थोड़ा बता देता हूँ। अगला प्रश्न है, ऐहोल अभिलेख के रचयिता कौन थे, यानी कि ऐहोल अभिलेख को किसने लिखा था बताइए? तो ऐहोल अभिलेख को लिखा था रवि कीर्ति ने, और रवि कीर्ति पुलकेशिन द्वितीय के दरबारी थे। पुलकेशिन द्वितीय सबसे प्रतापी शासक थे चालुक्यों में, तो पुलकेशिन द्वितीय के दरबारी थे। अब यहाँ देखिए भारवी, मैंने आपको बताया था कि चालुक्यों के समकालीन पल्लव थे, तो भारवी जो थे पहले शासक सिंह विष्णु के दरबारी थे, पल्लव शासक सिंह विष्णु के दरबारी थे। और कालिदास ये गुप्त शासक जो थे उनमें चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबारी थे कालिदास। और कंबन एक तमिल कवि थे जिन्होंने रामायण का जो अनुवाद है वो रामावतारम नाम से किया था। अगला प्रश्न है, थानेसर के शासक हर्षवर्धन को हराने के बाद चालुक्य शासक पुलकेशिन द्वितीय ने कौन सी उपाधि धारण की? तो देखिए पुलकेशिन द्वितीय बहुत ही महत्वपूर्ण जो शासक थे, बहुत ही प्रतापी शासक थे चालुक्यों में, तो इन्होंने एक उपाधि ली थी। तो आप बताइए इन चार ऑप्शन में वो उपाधि क्या थी? तो वो उपाधि थी परमेश्वर की उपाधि, परमेश्वर। पुलकेशिन द्वितीय ने देखिए हर्षवर्धन को भी हराया था और पल्लव शासक महेंद्र वर्मन प्रथम को भी हराया था, हम अभी अभी पढ़ के आए हैं। और महेंद्र वर्मन प्रथम से बेंगी का क्षेत्र भी इन्होंने छीन लिया था। अब यहाँ पर तीन उपाधियां और लिखी हुई है, तीनों ही पल्लव शासकों की है। तो नरसिंह वर्मन एक शासक हुए थे, नरसिंह वर्मन प्रथम, इन्होंने ली थी महामल्ल की उपाधि। और नरसिंह वर्मन पुलकेशिन द्वितीय से भी प्रतापी थे पल्लव में, इनके बीच युद्ध होता है और इन्होंने पुलकेशिन द्वितीय को हराया और पुलकेशिन द्वितीय की जो राजधानी थी वातापी, उस पर अधिकार कर लिया, इसलिए इन्होंने ली थी वातापी कोंड की उपाधि। और महामल्ल इनकी एक अन्य उपाधि थी। इसके अलावा राजसिंह की उपाधि वो थी नरसिंह वर्मन द्वितीय की उपाधि, नरसिंह वर्मन द्वितीय की उपाधि थी राजसिंह, ये भी आप ध्यान रखिए, वैसे आगे इसका जिक्र आएगा। अगला प्रश्न है, ऐहोल अभिलेख किस भाषा में रचित है बताइए?
तो देखिए, सबसे पहले दिया है तमिल। तमिल चोलों की राजभाषा थी, तो ये नहीं हो सकता। फिर देखिए, कोंकण वैसे नहीं हो सकता, राष्ट्रकूटों की राजभाषा थी, राष्ट्रकूट, तो इनकी थी संस्कृत। और संस्कृत केवल चालुक्यों की ही नहीं थी, पल्लवों की भी थी। पल्लव जिनका संघर्ष आपस में होता रहता था, फिर भी भाषा इनकी एक ही थी, संस्कृत। अगर उत्तर भारत में हम देखें तो संस्कृत गुप्तों की राजभाषा भी थी, आप इसको एक जगह नोट कीजिए, और कुषाणों की राजभाषा भी संस्कृत ही थी, ये भी आप याद रख सकते हैं। अगला प्रश्न है, रवि कीर्ति द्वारा रचित ऐहोल अभिलेख। मैंने बताया रवि कीर्ति पुलकेशिन द्वितीय के दरबारी थे, किन दो विद्वानों के नाम का उल्लेख इस अभिलेख में मिलता है, बताइए। तो इसमें मिलता है भारवी और कालिदास के नामों का उल्लेख। भारवी सिंह विष्णु के दरबारी थे और कालिदास चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य गुप्त शासक के दरबारी थे। तो एक और तीन यानी कि बी ऑप्शन इसमें सही है। अगला प्रश्न है, पुलकेशिन द्वितीय ने पल्लव शासक महेंद्र वर्मन प्रथम से कौन सा क्षेत्र छीन लिया, बताइए। तो ये क्षेत्र छीना था बेंगी का। हमने शुरुआत में ही इसका जिक्र किया था कि पल्लव और चालुक्य वंश के बीच संघर्ष शुरू होता है तो बेंगी का क्षेत्र छीन लिया गया था पुलकेशिन द्वितीय द्वारा। काफी प्रतापी राजा थे पुलकेशिन द्वितीय। ऐहोल में मेघुती या मेगुती मंदिर का निर्माण किसने करवाया था, बताइए। तो इस मंदिर का निर्माण कराया था पुलकेशिन द्वितीय के दरबारी रवि कीर्ति ने। रवि कीर्ति ने इसका निर्माण करवाया था। और ऐहोल को मंदिरों का शहर भी कहा जाता है, मंदिरों का शहर। अगला प्रश्न है, पुलकेशिन द्वितीय ने बेंगी का शासक किसे बनाया? देखिए, पुलकेशिन द्वितीय ने बेंगी का क्षेत्र छीन लिया, मैंने आपको बताया महेंद्र वर्मन प्रथम से, पल्लवों से। तो यहाँ पर शासक किसको बनाया बताइए। तो इन्होंने विष्णुवर्धन को शासक बनाया, जो इनके छोटे भाई थे विष्णुवर्धन। अगला प्रश्न है, हवेनसांग ने किस चालुक्य शासक के समय बादामी या वातापी की यात्रा की थी, बताइए। तो हवेनसांग पुलकेशिन द्वितीय के शासनकाल में गया हुआ था बादामी। और हवेनसांग इसके बाद जाएगा, ये बात है 640 ईस्वी की, वैसे डेट याद रखने की ज़रूरत नहीं है, ये 640 ईस्वी की बात है। और 641 ये सन एग्जैक्टली मुझे भी ध्यान नहीं है, इसके बाद जाता है ये, इससे पहले गया था शायद नरसिंह वर्मन द्वितीय के दरबार में, नरसिंह वर्मन प्रथम, सॉरी नरसिंह वर्मन प्रथम के दरबार में भी ये जाएगा हवेनसांग। और नरसिंह वर्मन प्रथम और पुलकेशिन द्वितीय के बीच आप जानते हैं युद्ध भी हुआ था, जिसमें वातापी कोंड की उपाधि नरसिंह वर्मन प्रथम ने ली थी।
अगला ही प्रश्न है, विदेशी चीनी यात्री हवेनसांग ने किस पुस्तक की रचना की? बताइए। तो इन्होंने रचना की थी सी यू की पुस्तक की। और ये फोको की पुस्तक है, ये देखिए, ये भी एक चीनी यात्री फाहियान द्वारा लिखी गई है, फाहियान। और फाहियान किसके दरबार में गया था? ये गुप्त वंश के शासक चंद्रगुप्त द्वितीय, चंद्रगुप्त द्वितीय जिनको कि विक्रमादित्य की उपाधि है, उनके समय में ये इनके दरबार में गए थे। पहले चीनी यात्री थे फाहियान। अगला प्रश्न है, पुलकेशिन द्वितीय के किन विदेशी शासकों के साथ घनिष्ठ संबंध थे? बताइए। तो पुलकेशिन द्वितीय के ईरानी शासकों के साथ घनिष्ठ संबंध थे। इस बात का पता ऐसे चलता है कि जो अजंता की जो गुफा है, अजंता की गुफा संख्या एक, इसमें एक दूत होता है ताबरी, जो ईरान का दूत है, उसका स्वागत करते हुए चित्रित किया गया है। इसमें ताबरी का स्वागत कर रहे हैं पुलकेशिन द्वितीय। अगला प्रश्न है, पुलकेशिन द्वितीय ने बहुसुवर्ण और अग्निष्टोम यज्ञ संपन्न करवाए थे, इस बात की जानकारी का स्रोत क्या है? बताइए। तो इस बात का स्रोत ये है महाकूट स्तंभ। महाकूट स्तंभ से ये जानकारी मिलती है। यहाँ पर ऐहोल अभिलेख लिखा है, ये लिखा था रवि कीर्ति ने, पीछे भी हम कर चुके हैं, ये याद रखिएगा। और मानसोल्लास पुस्तक ये कल्याणी के एक शासक थे सोमेश्वर तृतीय ने, इन्होंने लिखी थी मानसोल्लास पुस्तक। अगला प्रश्न है, विक्रमादित्य प्रथम ने अपने भाई जय सिंह को किस क्षेत्र का शासक बनाया? तो देखिए, विक्रमादित्य प्रथम से पहले पुलकेशिन ने बेंगी का क्षेत्र छीना था पल्लवों से और वहां पर विष्णुवर्धन को शासक बनाया था। अब जय सिंह को विक्रमादित्य शासक बना रहे हैं, मतलब चालुक्यों की तीसरी शाखा शुरू होने वाली है। पहली शाखा थी वातापी के चालुक्य, फिर शुरू हुई थी बेंगी के चालुक्य, और अभी ये गुजरात जो क्षेत्र है वहाँ पर एक शाखा शुरू होने जा रही है। उसमें किसको, किस क्षेत्र में, अभी मैंने चलो आपको बता ही दिया है। तो ये लाट का क्षेत्र था, लाट क्षेत्र में जय सिंह को शासक बनाया था, जय सिंह को लाट में, यानी कि तीन शाखाएं यहाँ पर देखने को मिल रही है चालुक्यों की। अगला प्रश्न है, पत्तादक्कल स्थित विरूपाक्ष महादेव मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? बताइए। तो इस मंदिर का निर्माण कराया था लोकमा देवी ने। और लोकमा देवी कौन थी? ये थी विक्रमादित्य द्वितीय की पत्नी, विक्रमादित्य द्वितीय की धर्मपत्नी थी। पत्तादक्कल जो है ये विश्व धरोहर शहर है, पत्तादक्कल विश्व धरोहर में शामिल है। चालुक्य वंश के बादामी शाखा के अंतिम शासक कौन थे? बताइए।
तो इस वंश के अंतिम शासक थे कीर्तिवर्मन द्वितीय। कीर्तिवर्मन द्वितीय पर जाकर बादामी का जो या वातापी या बादामी का जो चालुक्य वंश था वो खत्म हो जाता है। शुरुआत कहाँ से हुई थी चालुक्यों की? तो ये हुई थी पुलकेशीन प्रथम से। पुलकेशीन प्रथम ने इस वंश की शुरुआत की थी और कीर्तिवर्मन द्वितीय पर आकर ये वंश खत्म हो जाता है। अगला प्रश्न देखिए, चालुक्यों की मुख्य शाखा बादामी के पतन के बाद इनके कुछ सामंतों ने स्वतंत्र सत्ताएं स्थापित की थी अलग-अलग स्थानों पर, इनका सही मिलान कीजिए। तो देखिए, जैसे ही चालुक्यों का पतन होता है तो जो सामंत थे इनके अंडर जो काम करते थे उन्होंने अपनी अलग-अलग राजवंश स्थापित किए। तो देखिए, जो यादव हैं उन्होंने देवगिरी क्षेत्र पर अपना अधिकार किया। तो देवगिरी के यादव, वारंगल जो क्षेत्र है उस पर अधिकार किया था काकतीय ने, काकतीय साम्राज्य, जहाँ की रानी रुद्रमा देवी, एक मूवी भी बनी हुई है रानी रुद्रमा देवी, ये इसी वंश से संबंधित थी रानी रुद्रमा देवी। उसके बाद त्रिपुरी, तो त्रिपुरी पर क्षेत्र किया था कलचुरी वंश ने, तो त्रिपुरी के कलचुरी। और द्वार समुद्र पर होयसल ने अधिकार किया, तो ये इसका सही मिलान है। आगे देखिए, राष्ट्रकूट वंश शुरू हो जाता है। तो पहले शासक दंती दुर्ग, उसके बाद कृष्ण प्रथम, ध्रुव, गोविंद तृतीय, अमोघ वर्ष, इंद्र तृतीय, कृष्ण तृतीय और अंतिम राजा थे करक द्वितीय। इन सब राजाओं के बारे में इस क्विज में डिस्कशन होगा। तो बढ़ते हैं, दक्षिण भारत में किस राजवंश ने त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लिया? दक्षिण भारत का कौन सा राजवंश था जिसने त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लिया था, बताइए। तो ये था राष्ट्रकूट वंश। अब त्रिपक्षीय संघर्ष के बारे में थोड़ा आपको बता देता हूँ। तो ये मान लीजिए भारत का मैप है, इसमें मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर राष्ट्रकूट वंश था जो वातापी शाखा को हटाने के बाद सत्ता में आया, और जो उड़ीसा और ये पश्चिम बंगाल का जो क्षेत्र था यहाँ पर था पाल वंश, पाल वंश। और गुजरात क्षेत्र में था गुर्जर प्रतिहार वंश। तो कन्नौज मैंने आपको बताया था हर्षवर्धन यहाँ के शासक थे, कन्नौज जो आज यूपी में है। तो कन्नौज पर जो हर्षवर्धन के मृत्यु के पश्चात कन्नौज पर अधिकार करने के लिए इन तीनों वंशों में एक होड़ शुरू हो जाती है, तो इसी को कहा जाता है त्रिपक्षीय संघर्ष। तो एक दक्षिणी भारतीय एकमात्र ये राजवंश था राष्ट्रकूट जिसने इसमें भाग लिया, और अंतिम रूप में विजय होती है गुर्जर प्रतिहारों की कन्नौज पर। ये आप ध्यान रखिए, उस क्विज में हम डिस्कस करेंगे, हिस्ट्री का और क्विज आएगा, इसमें इसको जरूर डिस्कस करेंगे त्रिपक्षीय संघर्ष को। अगला प्रश्न है, राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक कौन था, बताइए। अभी अभी बताया है मैंने।
तो देखिए इस वंश का संस्थापक था दंती दुर्ग। राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक दंती दुर्ग था। विजयालय चोल वंश का संस्थापक है जो नौवीं शताब्दी में पल्लवों के पतन के बाद चोलों की स्वतंत्र सत्ता स्थापित करेगा। पुलकेशिन प्रथम हम पढ़ ही चुके हैं, चालुक्य, वातापी के चालुक्य जिनका पतन हुआ। कीर्तिवर्मन द्वितीय ये चालुक्यों का अंतिम शासक था, अंतिम शासक। कीर्तिवर्मन द्वितीय को हराकर ही दंती दुर्ग ने राष्ट्रकूट वंश की स्थापना की थी। अगला प्रश्न है, राष्ट्रकूट राजवंश की तरफ से सबसे पहले किस राष्ट्रकूट शासक ने त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लिया? तो देखिए राष्ट्रकूटों ने इसमें भाग लिया, लेकिन किस शासक के समय बताइए। तो ये शासक थे ध्रुव, ध्रुव। अगला प्रश्न है, राष्ट्रकूटों की राजधानी कौन सी थी बताइए। तो ये आपको पता लग गया होगा, ये मान्यखेत थी। यहाँ पर आप देख सकते हैं मान्यखेत, मान्यखेत इनकी राजधानी थी। आज जो गुलबर्गा जिला है कर्नाटक में, वही था मान्यखेत। किस शासक के समय राष्ट्रकूट वंश के राजचिन्ह में गंगा यमुना की आकृति बनी हुई थी बताइए। तो ये आकृति बनी हुई थी राजा ध्रुव के समय, ध्रुव। इनकी एक उपाधि भी है धारावर्ष, ये भी आप याद रख सकते हैं, ध्रुव की उपाधि थी धारावर्ष। राष्ट्रकूटों की राजभाषा कौन सी थी बताइए। तो राष्ट्रकूटों की राजभाषा कन्नड़ थी, कन्नड़। इससे पहले मैं आपको बता चुका हूं कि संस्कृत पल्लवों और चालुक्यों की राजभाषा थी, पल्लवों और चालुक्यों की, चालुक्यों की चाहे कोई सी भी शाखा थी, इनकी संस्कृत राजभाषा थी। तमिल, तमिल चोलों की राजभाषा थी, चोलों की राजभाषा। और कन्नड़ आपको पता चली गया राष्ट्रकूटों की राजभाषा थी। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रकूट वंश के शासक बनने से पहले जो राष्ट्रकूट थे वो किस वंश के सामंत थे बताइए। तो देखिए ये तो कॉमन सेंस है कि ये बादामी के चालुक्यों के, बादामी के चालुक्यों के सामंत थे। कीर्तिवर्मन द्वितीय को हराने से पहले जो इनके शासक थे दंती दुर्ग, वो दंती दुर्ग स्वयं इनके बादामी के चालुक्यों के कीर्तिवर्मन द्वितीय के एक सामंत थे। कीर्तिवर्मन द्वितीय को हटाते हैं और खुद शासक बन जाते हैं। अगला प्रश्न देखिए, महाराष्ट्र स्थित एलोरा में कैलाश मंदिर का निर्माण किस राष्ट्रकूट शासक ने करवाया था बताइए।
तो इस मंदिर का निर्माण कराया था कृष्ण प्रथम ने। अब एक बात आपको बताना चाहता हूँ कि एक कैलाश नाथ मंदिर है, कैलाशनाथ मंदिर जो कि कांची में है, इसका जो निर्माण था वो करवाया था नरसिंह वर्मन द्वितीय ने। नरसिंह वर्मन द्वितीय, वो आगे आएगा, तो इसको इससे कंफ्यूज मत करना कि कैलाश मंदिर अगर पूछा जाए एलोरा का तो करवाया राष्ट्रकूट शासक कृष्ण प्रथम ने। अगर कैलाशनाथ मंदिर कांची का पूछ लिया जाए तो वो करवाया पल्लव शासक नरसिंह वर्मन द्वितीय ने। अगला प्रश्न देखिए, राष्ट्रकूट मूल रूप से किस स्थान के निवासी थे? बताइए। तो राष्ट्रकूट लातूर, लातूर जो बीदर क्षेत्र में था दक्षिण महाराष्ट्र में, वहां के निवासी थे। एलोरा में दशावतार मंदिर किस राष्ट्रकूट शासक ने बनवाया था? बताइए। तो ये बनवाया था दंती दुर्ग ने। अब देखिए, एक यूपी के ललितपुर में भी है दशावतार मंदिर, सबसे प्राचीन है, वो अलग है और ये अलग है। ये है जो राष्ट्रकूटों ने बनाया वो एलोरा में। अगला है, किस राष्ट्रकूट शासक ने त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लिया, ना केवल कन्नौज को जीता। मैंने आपको बताया कि कन्नौज के लिए ही ये शुरू हुआ था त्रिपक्षीय संघर्ष, तो ना केवल कन्नौज को जीता बल्कि हिमालय तक का क्षेत्र जीत लिया था। बताइए। तो ये थे गोविंद तृतीय, राष्ट्रकूट वंश में सबसे प्रतापी राजा ये माने जाते हैं। अगला प्रश्न देखिए, राष्ट्रकूट शासक अमोघ वर्ष ने कौन सी महत्वपूर्ण पुस्तक लिखी? बताइए। तो इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी कवि राजमार्ग। कवि राजमार्ग इनकी महत्वपूर्ण पुस्तक थी कवि राजमार्ग। अगला प्रश्न है, अमोघ वर्ष के दरबारी कौन थे? बताइए। तो इनके दरबारी थे, दो दरबारी थे, जिनसेन और महावीराचार्य, यानी कि एक और तीन। तो ऑप्शन सी एक और तीन। अगला प्रश्न है, संजन ताम्रपत्र अभिलेख किस राष्ट्रकूट शासक से संबंधित है? बताइए। तो ये संबंधित है अमोघ वर्ष से, अमोघ वर्ष। अगला प्रश्न है, राष्ट्रकूट शासक इंद्र तृतीय के समय कौन सा विदेशी यात्री इनके राज्य में आया था? बताइए। तो ये था अल मसूदी, और अल मसूदी बगदाद से आया था, बगदाद जो इराक में है। अगला प्रश्न है, तकोलम का युद्ध विजय के पश्चात राष्ट्रकूट शासक कृष्ण तृतीय ने कौन सी उपाधि ली? मैंने आपको शुरू में बताया था कि ये तकोलम का युद्ध हुआ था राष्ट्रकूट और चोलों के बीच में, तो इसमें इन्होंने कौन सी उपाधि ली बताइए।
तो इन्होंने इसमें उपाधि ली थी अकाल वर्ष और कांचीयूम तंजेयम कोंड की। तो एक और चार यानी कि ऑप्शन डी। और इस युद्ध में इन्होंने हराया किसे था? ये हराया था प्रांतक प्रथम को, जो कि चोल शासक था, चोल शासक। और इस उपाधि को देखिए कांचीयूम, कांची जो थी पल्लवों की राजधानी थी, पल्लवों को जीत लिया था, पल्लवों को हटाकर ही चोल वंश सत्ता में आया था। तो चोलों की सत्ता कांची पर भी थी और तंजेयम यानी कि तंजोर, तंजोर पर चोलों का अधिकार था ही क्योंकि राजधानी थी। तो इन दोनों क्षेत्रों को जीत लिया था कुछ समय के लिए कृष्ण तृतीय ने, इसलिए इसे कांचीयूम तंजेयम कोंड की उपाधि मिली हुई थी। इसके अलावा मैंने आपको बताया था वातापी कोंड, ये उपाधि थी नरसिंह वर्मन प्रथम की, जो पल्लव शासक था। और मधुरे कोंड, ये उपाधि थी प्रांतक प्रथम की, जो हार जाता है इस युद्ध में कृष्ण तृतीय से। इसने इससे पहले मदुरे को जीता हुआ था, इसलिए इसने मदुरे कोंड की उपाधि ली हुई थी। अगला प्रश्न देखिए, महान कन्नड़ कवि पोन किस राष्ट्रकूट राजा के दरबारी थे? बताइए। तो ये दरबारी थे अगेन कृष्ण तृतीय के, कृष्ण तृतीय के दरबारी थे। अगला प्रश्न है, राष्ट्रकूट वंश का अंतिम शासक या राजा कौन था? बताइए। तो राष्ट्रकूटों का अंतिम शासक था करक द्वितीय, करक द्वितीय। और प्रथम कौन था? दंती दुर्ग, दंती दुर्ग, दंती दुर्ग से ये वंश शुरू हुआ और करक द्वितीय पर आके खत्म हो जाता है। और करक द्वितीय को हराया किसने था? तेलप द्वितीय ने, तेलप द्वितीय। अब होती है कल्याणी के चालुक्यों की शुरुआत, यानी कि चालुक्य अब कल्याणी शाखा की शुरुआत हो रही है। तो इसी के साथ चार शाखाएं हो जाएंगी। यहाँ पर मैंने आपको बताया था सबसे पहले वातापी शाखा थी, वातापी के बाद आई थी बेंगी शाखा, जहाँ विष्णुवर्धन को शासक बनाया। फिर आया था लाट में, गुजरात में, जहाँ पर जय सिंह को शासक बनाया था विक्रमादित्य प्रथम ने। और अभी यहाँ पर हो रही है वातापी शाखा की शुरुआत, ये सॉरी कल्याणी की शुरुआत, कल्याणी शाखा की शुरुआत। तो कल्याणी में हम पढ़ेंगे इन राजाओं के बारे में। महत्वपूर्ण राजा तेलप द्वितीय, सोमेश्वर प्रथम, विक्रमादित्य सिक्स्थ, सोमेश्वर तृतीय और सोमेश्वर चतुर्थ। तो शुरू करते हैं। चालुक्य वंश के कल्याणी शाखा का संस्थापक कौन था? बताइए। तो ये था तेलप द्वितीय, अभी मैंने आपको बताया तेलप द्वितीय। अगला प्रश्न है, सोमेश्वर प्रथम और चोल शासक राजा धीराज प्रथम के बीच कौन सा युद्ध लड़ा गया? बताइए।
तो ये युद्ध लड़ा गया था कोप्पम का युद्ध, सोमेश्वर प्रथम और राजा धीराज प्रथम के समय। इस युद्ध में क्या होता है, राजा धीराज की मृत्यु हो जाती है और सोमेश्वर प्रथम तभी जिस समय इनकी मृत्यु होती है तो राजा धीराज का एक छोटा भाई था राजेंद्र द्वितीय। राजेंद्र द्वितीय तुरंत मोर्चा संभालता है और युद्ध जीत लेता है। इससे ये काफ़ी सोमेश्वर प्रथम काफ़ी लज्जित महसूस करते हैं और तुंगभद्रा नदी में आत्महत्या कर लेते हैं। तो अंतिम रूप से इसमें चोलों की विजय हुई थी और कल्याणी के चालुक्य इसमें हार गए थे। अगला प्रश्न देखिए, एक हज़ार छिहत्तर ईस्वी में चालुक्य विक्रम संवत की शुरुआत किस शासक ने की थी? बताइए, चालुक्य विक्रम संवत किसने शुरू किया था? तो ये शुरू किया था विक्रमादित्य सिक्स्थ ने। विक्रमादित्य सिक्स्थ। विक्रमादित्य सिक्स्थ के एक दरबारी थे विल्हण ने किस पुस्तक की रचना की? देखिए विल्हण जो हम उत्तर भारत में पढ़ते हैं कल्हण, जिन्होंने राजतरंगिणी में कश्मीर का इतिहास रखा, उसके भाई थे विल्हण। तो ये दरबारी थे विक्रमादित्य सिक्स्थ के। तो इन्होंने किस पुस्तक की रचना की आप बताइए। तो इन्होंने रचना की थी विक्रमांक देव चरित। विक्रमांक देव चरित पुस्तक की रचना की थी। अगला प्रश्न है, विक्रमादित्य सिक्स्थ के विद्वान मंत्री विज्ञानेश्वर ने किस स्मृति पर टीका या रिसर्च लिखा था? बताइए। तो इन्होंने लिखा था याज्ञवल्क्य स्मृति पर। याज्ञवल्क्य स्मृति के तीन टीकाकार थे, अपरारक, विश्वरूप और विज्ञानेश्वर। तो आप समझ ही गए होंगे। तो ये विज्ञानेश्वर वही थे जिन्होंने याज्ञवल्क्य स्मृति पर टीका लिखा। और ये टीका किस पुस्तक में लिखा था? उस पुस्तक का नाम था मिताक्षर, मिताक्षरा, मिताक्षरा। इस पुस्तक में इस रिसर्च को लिखा गया था। अगला प्रश्न है, कल्याणी के चालुक्य शासक सोमेश्वर तृतीय ने कौन सी महत्वपूर्ण पुस्तक लिखी थी? बताइए। तो इन्होंने लिखी थी मानसोल्लास पुस्तक, मानसोल्लास। और इनकी एक उपाधि भी थी सोमेश्वर तृतीय की, भूलोकमल, भूलोकमल। अगला प्रश्न है, कल्याणी के चालुक्य वंश के अंतिम शासक कौन थे? बताइए। तो ये थे सोमेश्वर चतुर्थ। सोमेश्वर चतुर्थ क्या थे? कल्याणी शाखा के अंतिम शासक। चालुक्यों के अभिलेख किस भाषा में लिखे हुए थे? बताइए। तो चालुक्यों के अभिलेख संस्कृत भाषा में लिखे हुए थे, क्योंकि इनकी राजभाषा थी संस्कृत। चालुक्य राजा किस संप्रदाय के समर्थक थे? तो चालुक्य राजा वैष्णव संप्रदाय थे, वैष्णव संप्रदाय के समर्थक थे। अगला प्रश्न है, चालुक्य शासकों का राजचिन्ह क्या था? बताइए।
तो इनका राजचिन्ह था वराह। वराह जो भगवान विष्णु का एक अवतार है। चालुक्य शासकों के मंदिर किन किन स्थानों से प्राप्त होते हैं बताइए। तो ये तीनों ही स्थानों से प्राप्त होते हैं, ऐहोल से, पत्तादकल से और बादामी से। तो ऑप्शन डी। पल्लव वंश की शुरुआत देखिए तो पल्लव वंश में हम पढ़ेंगे सिंह विष्णु के बारे में, महेंद्र वर्मन प्रथम, नरसिंह वर्मन प्रथम, नरसिंह वर्मन द्वितीय, नंदी वर्मन द्वितीय और अपराजित वर्मन पल्लव, इनके बारे में। इसके अलावा कोई भी शासक महत्वपूर्ण नहीं है। तो देखिए अब मैं आपको बताता हूँ कि जो ऐतिहासिक क्रम में देखा जाए तो दक्षिण भारत के सुव्यवस्थित इतिहास की शुरुआत कब से मानी जाती है बताइए। तो ये शुरुआत मानी जाती है महापाषाण संस्कृति से। महापाषाण संस्कृति के बाद आता है संगम काल, जो हमने शुरू में डिस्कस किया था। तो ये थी महापाषाण संस्कृति। इसमें क्या होता था, महापाषाण संस्कृति में एक कब्र बनाया जाता था और उस कब्र में जो मृतक व्यक्ति था उसको लेटाकर उसके चारों ओर बड़े-बड़े पत्थर रख दिए जाते थे सुरक्षा की दृष्टि से। बस इसी से पहचान होती है महापाषाण संस्कृति की। अगला प्रश्न है, महापाषाण संस्कृति का सीधा-सीधा संबंध किससे है बताइए। तो इसका संबंध है शवाधान प्रक्रिया से। आप समझ ही गए होंगे, मैंने आपको बताया कि पत्थरों से शव को ढक दिया जाता था, तो ये शवाधान प्रक्रिया थी, इनकी कब्रगाह से संबंधित थी। दक्षिण भारत में महापाषाण संस्कृति किन किन क्षेत्रों में प्रचलित थी बताइए। तो ये संस्कृति थी आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और तमिलनाडु के कुछ क्षेत्र, यानी कि उपरोक्त सभी इन क्षेत्रों में ये संस्कृति प्रचलित थी। दक्षिण भारत में महापाषाण संस्कृति के बाद किस काल की शुरुआत होती है तो बताइए। इसके बाद होती है संगम साहित्य की शुरुआत। मैंने आपको पहले ही बताया था कि संगम साहित्य की शुरुआत महापाषाण संस्कृति के बाद होती है। अगला प्रश्न है, संगम काल में किन किन राजवंशों का उल्लेख मिलता है बताइए कि संगम काल में किन किन राजवंशों का उल्लेख है। हम शुरू में ये प्रश्न कर चुके हैं, बताइए आप। तो इसमें उल्लेख मिलता है पाण्डेय वंश का, चेर वंश का और चोल वंश का, यानी कि ऑप्शन दो, सॉरी दो, तीन और चार, यानी कि डी ऑप्शन इसमें सही है। इन चार राजवंशों का उल्लेख संगम काल में, संगम साहित्यों में देखने को मिलता है। उत्तर भारत से दक्षिण भारत में हिंदू धर्म की जो परंपराएं हैं उनको पहुंचाने का श्रेय किस ऋषि को जाता है?
तो किस ऋषि को जाता है? ये प्रश्न कहाँ चला गया, ये रहा। तो बताइए आप। तो ये श्रेय जाता है अगस्त्य ऋषि को, अगस्त्य ऋषि को ये श्रेय जाता है। इसके बाद देखिए, तमिलाहम क्षेत्र में विद्वानों के तीन संगम हुए थे, किस स्थान पर हुए थे? तमिलाहम क्षेत्र देखिए वही क्षेत्र है, मैंने आपको बताया था, यहाँ पर चेर वंश था दक्षिण केरल में, दक्षिण भारत में, और ये पांडेय वंश का क्षेत्र था, और यहाँ पर चोल वंश था। संगम साहित्य की बात हो रही है, तो इस क्षेत्र को तमिलाहम क्षेत्र कहा जाता था। तो ये तीन संगम आप बताइए कहाँ हुए? तो ये हुए थे मदुरै में, पांड्यों की राजधानी मदुरै में ये संगम हुए थे। अशोक के किन दीर्घ शिलालेखों में दक्षिण भारत के तमिलाहम क्षेत्र के नाम का उल्लेख मिलता है, बताइए। तो ये उल्लेख मिलता है दूसरे और तेरहवें दीर्घ शिलालेख में, यानी कि ऑप्शन एक और तीन सही है, ऑप्शन सी। देखिए दूसरे दीर्घ शिलालेख में अशोक ने जो लोक कल्याणकारी कार्य करवाए थे उसका उल्लेख मिलता है, जैसे पेड़ लगवाना, कुएं खुदवाना, चिकित्सालय बनवाना। तो इसमें चोल, चेर, पांडे और श्रीलंका का उल्लेख है। और जो तेरहवां दीर्घ शिलालेख में है तो इसमें कलिंग युद्ध विजय का उल्लेख अशोक ने करवाया हुआ है, और ये सबसे बड़ा लेख है अशोक का, तेरहवां। और इसमें पांच यूनानी राज्यों के साथ साथ इन तमिलाहम क्षेत्र के जो राजा थे इन्होंने अशोक की धम्म विजय को स्वीकार किया था, तो इसमें भी उल्लेख मिलता है। लेकिन जो पांचवा है इसमें अशोक ने धम्म महामात्य की नियुक्ति की थी, धम्म महामात्य। और ये महामात्य इसलिए थे कि जो बौद्ध धर्म है उसका प्रचार और उसका जो संरक्षण कैसे किया जाए इसके लिए था। अगला प्रश्न देखिए, मौर्योत्तर काल में किन तमिलाहम क्षेत्रों का व्यापार, इन तमिलाहम क्षेत्रों का व्यापार किस साम्राज्य से होता था, बताइए। तो इसका सही ऑप्शन है रोमन साम्राज्य से, क्योंकि रोमन साम्राज्य से मौर्योत्तर काल के राजा थे वो व्यापार करते थे, तो ये तमिलाहम क्षेत्र के लोग भी रोमन साम्राज्य से अपना व्यापार करते थे। अश्वत्थामा को कौन अपना आदि पुरुष मानते थे, बताइए। तो अश्वत्थामा को पल्लव वंश के लोग अपना आदि पुरुष मानते थे, और अश्वत्थामा जो थे ये द्रोणाचार्य के पुत्र थे, आप जानते ही हैं महाभारत में। अगला प्रश्न है, पल्लवों ने किसे अपनी राजधानी बनाया? ये हम पहले ही जिक्र कर चुके हैं, पल्लवों ने मदुरै को अपनी राजधानी बनाया था, मदुरै।
तो तंजोर चोलों की राजधानी थी, चोलों की। आगे हम डिस्कस करेंगे जब पल्लवों का पतन होगा तो अगला राजवंश तमिलाम क्षेत्र में चोल ही होगा, पर मैंने आपको पहले बता दिया यहाँ पर। वातापी अभी हम पढ़ के ही आए हैं, वातापी के चालुक्य, तो ये चालुक्यों की राजधानी थी। कांची ये पल्लवों की राजधानी थी, कांची, सॉरी मैंने मदुरै गलत लगा दिया, मदुरै पांड्यों की राजधानी थी, पांडेय वंश की, जो तमिल क्षेत्र में थी। ये ऑप्शन गलत हो गया, यहाँ पर डी आएगा, कांची, कांची इनकी राजधानी थी। अगला प्रश्न देखिए, पल्लव राजा किस संप्रदाय के अनुयायी थे, बताइए। तो पल्लव जो शासक थे वो वैष्णव भी थे और शैव भी थे, यानी कि हिंदू धर्म में दो संप्रदाय थे, तो ऑप्शन डी शैव और वैष्णव। यहाँ पर देखिए शैव जो थे इससे को नयनार कहा जाता था, शैव संप्रदाय के लोगों को नयनार और वैष्णव संप्रदाय के लोगों को अलवार कहा जाता था, अलवार। नयनार संतों की संख्या कितनी थी? बारह, नहीं नहीं बारह थी इनकी, सॉरी इनकी सिक्सटी थ्री थी, तिरसठ संत थे शैव संप्रदाय से संबंधित और वैष्णव से संबंधित थे बारह संत। और आप इसको इससे याद रख सकते हैं, नयनार, नयन मतलब जिसके पास अतिरिक्त नयन है तो वो भगवान शिव ही हैं, आप जानते हैं उनके पास तीसरा नेत्र है, तो इससे आप शैव धर्म से कनेक्ट कर सकते हैं। अगला प्रश्न देखिए, पल्लव वंश का संस्थापक कौन था, बताइए। तो पल्लव वंश का संस्थापक कौन था, इसका आंसर है ऑप्शन डी सिंह विष्णु। पुलकेशिन प्रथम हम जानते हैं चालुक्य, वातापी के जो चालुक्य थे उनका सामंत था वातापी शाखा का। और दंती दुर्ग हम पढ़ ही चुके हैं, राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक था। विजयालय आगे आएगा जो चोलों का संस्थापक था। ये मैं आपको बार बार इसलिए बता रहा हूँ कि आप इनको बार बार सुनोगे तो अच्छे से याद कर पाओगे, वीडियो के एंड तक आपको ये याद हो ही जाएंगे। सिंह विष्णु ने कौन सा मंदिर बनवाया था, बताइए। तो सिंह विष्णु ने आदिवराह का मंदिर बनवाया था, आदिवराह। और आदिवराह का मंदिर ये जो भगवान विष्णु का मंदिर है और ये खुद वैष्णव धर्म के उपासक थे सिंह विष्णु। और ये जो मंदिर बनाया था ये बनवाया था मामल्लपुर में, मामल्लपुर जिसे महाबलीपुरम भी कहते हैं। और ये महाबलीपुरम शहर अभी इनके समय नहीं बसाया गया था, ये एक आगे शासक आएंगे नरसिंह वर्मन प्रथम, उन्होंने बसाया था महाबलीपुरम शहर को। तो इन्होंने सिर्फ वहाँ पर एक मंदिर बनवाया था। अगला प्रश्न है, पल्लव शासक सिंह विष्णु के दरबारी कौन थे? इसका जिक्र हम कर चुके हैं, आप बताइए कि कौन थे इनके दरबारी।
तो इनके दरबारी थे भारवी। भारवी कालिदास गुप्त शासक चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबारी थे। विल्हण मैंने आपको बताया था विक्रमादित्य सिक्स्थ, याद कीजिए विक्रमादित्य सिक्स्थ जो कल्याणी शासक थे उनके दरबारी थे विल्हण। और विल्हण ने एक पुस्तक लिखी थी विक्रमांक देवचरित, पीछे पढ़ के आए हैं। और कल्हण ने कौन सी पुस्तक लिखी थी? राजतरंगिणी, राजतरंगिणी। और ये थी, इसमें कश्मीर का इतिहास था। अगला प्रश्न देखिए, किरातार्जुनीयम पुस्तक के रचयिता कौन थे? बताइए। तो इसके रचयिता थे भारवी, जो सिंह विष्णु के दरबारी थे। पल्लव शासक सिंह विष्णु के दरबारी भारवी, इन्होंने लिखी थी किरातार्जुनीयम पुस्तक। पल्लव शासक महेंद्र वर्मन प्रथम ने संस्कृत भाषा में किस पुस्तक की रचना की? बताइए। तो इन्होंने की थी मत्तविलास प्रहसन और भगवज्जूकियम, यानी कि ऑप्शन डी, ये दोनों ही पुस्तक लिखी। इसमें Mattavilas Prahasan very very important है, आपको भूलना नहीं है। और मानसोल्लास हम अभी जिक्र करके आए हैं, कल्याणी के एक शासक थे सोमेश्वर तृतीय, सोमेश्वर तृतीय, जिनकी उपाधि थी भूलोकमल, तो ये मानसोल्लास पुस्तक उनकी थी। अगला प्रश्न देखिए, महान संत अप्पर से प्रभावित होकर महेंद्र वर्मन प्रथम ने किस धर्म को अपना लिया? बताइए। तो इन्होंने अपनाया था शैव धर्म को, यानी कि नयनार, नयनार जो मैंने आपको बताया इनकी संख्या 63 थी। और वैष्णव की संख्या कितनी थी? 12। अलवार कहलाते थे वैष्णव। पल्लव चालुक्य संघर्ष की शुरुआत किस समय होती है? बताइए। तो ये शुरुआत होती है महेंद्र वर्मन प्रथम के समय। महेंद्र वर्मन प्रथम, हम शुरू में ही जिक्र करके आए थे, महेंद्र वर्मन प्रथम को एक चालुक्य शासक ने हराया था। चालुक्य शासक पुलकेशीन द्वितीय ने, पुलकेशीन द्वितीय। यहाँ पर स्थान की थोड़ी कमी है। अब देखिए, पल्लव शासक महेंद्र वर्मन प्रथम को किस चालुक्य शासक ने पराजित किया और बेंगी का क्षेत्र पर अधिकार कर लिया, यानी कि बेंगी क्षेत्र छीन लिया, तो किस शासक ने छीना? अब इसका आंसर तो मैंने पीछे ही लिख दिया था, तो पुलकेशिन द्वितीय ने छीना था, मैंने आपको बताया था पुलकेशिन द्वितीय ने। और किसको बैठाया था? विष्णुवर्धन को, अपना भाई था इनका विष्णुवर्धन, इनको शासक बना दिया था। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है कि ये जो पल्लव शासक है महेंद्र वर्मन प्रथम के समय काल में एकाशम मंदिर बने थे, तो एकाशम मंदिर जो बने थे ये किस प्रकार के मंदिर थे बताइए।
तो ये मंदिर थे मंडप प्रकार के मंदिर। मंडप मतलब सीधे साधे थे, गुफा टाइप के मंदिर थे, गुफाओं को काट कर बनाए गए थे। अगला प्रश्न है, पल्लव शासक का, पल्लव वंश, सॉरी, पल्लव वंश का सर्वाधिक प्रतापी शासक किसे माना जाता है? बताइए। तो पल्लव वंश का सर्वाधिक प्रतापी शासक माना जाता है नरसिंह वर्मन प्रथम को, नरसिंह वर्मन प्रथम को माना जाता है। और ये पुत्र थे किसके? महेंद्र वर्मन प्रथम के। महेंद्र वर्मन प्रथम जो कि पुलकेशिन द्वितीय से हार जाते हैं और ये बेंगी का क्षेत्र खो देते हैं। तो नरसिंह वर्मन प्रथम जो थे प्रतापी शासक थे और इन्होंने बाद में पुलकेशिन द्वितीय को हराया भी था। नरसिंह वर्मन प्रथम ने किस चालुक्य शासक को हराकर वातापी कोंड की उपाधि धारण की थी? बताइए। तो इन्होंने हराया था जिस शासक को, वो था पुलकेशिन द्वितीय। इसका बारे में तो मैं काफ़ी बता चुका हूँ, आप समझ ही गए होंगे पुलकेशिन द्वितीय, क्योंकि आप बताया मैंने आपको नरसिंह वर्मन प्रथम महेंद्र वर्मन प्रथम के पुत्र थे और इन्होंने वातापी को जीता, क्योंकि वातापी पुलकेशिन द्वितीय की राजधानी थी, तो इसलिए वातापी कोंड की उपाधि ली और इस युद्ध में पुलकेशिन द्वितीय की मृत्यु हो जाती है। अगला प्रश्न जो देखिए, 640 ईस्वी में हवेन सांग किस शासक के समय कांची गया था? तो यहाँ आप मैप देखिए भारत का, कांची है तमिलनाडु में स्थित और यहाँ है कन्नौज, उत्तरी भारत में मान लीजिए उत्तर प्रदेश में है कन्नौज। कन्नौज तो कन्नौज का शासक था हर्षवर्धन, हर्षवर्धन, जिसके काल में 615 में ये हर्षवर्धन के दरबार में रहा था हवेनसांग। उसके बाद ये जाता है कांची 640 ईस्वी में। कहाँ पर? कांची में शासक कौन था? नरसिंह वर्मन प्रथम। तो इसका आंसर है नरसिंह वर्मन प्रथम। अब देखिए अगले ही वर्ष 641 ईस्वी में ये जाएगा पुलकेशिन द्वितीय की राजधानी वातापी में, वातापी। तो आप इसको थोड़ा समझने की कोशिश कीजिए। पुलकेशिन द्वितीय ये हवेनसांग जो तीन शासकों के दरबार में गया, हर्षवर्धन के दरबार में गया 615 ईस्वी में कन्नौज, 640 में नरसिंह वर्मन प्रथम के दरबार में गया कांची, 641 ईस्वी में पुलकेशिन द्वितीय के दरबार में दे गया वातापी में। और इनके बीच एक एक युद्ध भी हुआ था। आपको याद हो हमने शुरू में डिस्कस किया था, हर्षवर्धन को किसने हराया था? चालुक्य शासक पुलकेशिन द्वितीय ने। और पुलकेशिन द्वितीय ने इस बात की जानकारी ऐहोल अभिलेख से मिलती है, जिसको रवि कीर्ति ने लिखा। और बाद में पुलकेशिन द्वितीय ने आपको पता है किसे हराया था? महेंद्र वर्मन प्रथम को। और ये पुलकेशिन द्वितीय खुद किससे हारे थे? नरसिंह वर्मन प्रथम से, और मारे भी गए थे नरसिंह वर्मन प्रथम। तो देखिए तीनों शासकों के बीच एक एक युद्ध होता है और तीनों के ही दरबार में हवेनसांग गया हुआ था। ये इंपॉर्टेंट है थोड़ा, आप इसे कनेक्ट कर सकते हैं याद रखने के लिए। पल्लव शासक नरसिंह वर्मन प्रथम ने कौन से मंदिर का निर्माण करवाया था या उसे बनवाया था? बताइए।
तो इन्होंने बनवाए थे सप्त पेगोड़ा के मंदिर, सप्त पेगोड़ा। देखिए नाम सप्त पेगोड़ा है लेकिन मंदिरों की संख्या है आठ। कैसे? पांच पांडवों के हैं, एक द्रौपदी का है, एक गणेश भगवान का है और एक है शिव भगवान का, तो हो गए आठ। इसके बाद है सप्त पेगोड़ा मंदिर किस भगवान को समर्पित है? देखिए बेशक ये आठ मंदिर हैं लेकिन ये समर्पित है सिर्फ एक भगवान को। बताइए कौन से भगवान को समर्पित हैं? तो ये समर्पित हैं भगवान शिव को, भगवान शिव। अगला प्रश्न है, पल्लव शासक नरसिंह वर्मन प्रथम ने किस शहर को बसाया था? बताइए। तो इन्होंने बसाया था मामल्यपुर को, मामल्यपुर, नरसिंह वर्मन प्रथम। और यहाँ पर आदिवराह का मंदिर बनवा दिया था इससे पहले ही, आदिवराह का मंदिर जिस समय ये शहर बसाया नहीं था सिंह विष्णु ने। मैंने आपको बताया था शुरुआत में, सिंह विष्णु जो पल्लव वंश के संस्थापक थे, इन्होंने एक मंदिर बनवा दिया था मामल्यपुर में आदिवराह, और बाद में इस शहर को बसाते हैं नरसिंह वर्मन प्रथम। नरसिंह वर्मन द्वितीय ने कांची में किस मंदिर का निर्माण करवाया? अब देखिए नरसिंह वर्मन प्रथम के बाद पर अगले राजा जो महत्वपूर्ण है वो है नरसिंह वर्मन द्वितीय। देखिए नरसिंह वर्मन द्वितीय प्रतापी है युद्ध लड़ने में या ऐसा कुछ नहीं है, इन्होंने इनका जो काल है वो याद किया जाता है कला स्थापत्य के लिए। कला स्थापत्य यानी कि निर्माण कार्य, इन सब के लिए इनका इसका काल याद किया जाता है। तो नरसिंह वर्मन प्रथम प्रतापी शासक थे, लेकिन नरसिंह वर्मन द्वितीय का जो काल है वो कला स्थापत्य के लिए जाना जाता है। तो इन्होंने कांची में एक मंदिर बनाया था। आप बताइए, चार ऑप्शन है, कैलाशनाथ मंदिर, तटीय मंदिर, मुक्तेश्वर मंदिर या वैकुंठ पेरुमल मंदिर। बताइए कौन सा मंदिर बनवाया? तो इन्होंने बनवाया था कैलाशनाथ मंदिर। और इन्होंने एक मंदिर और भी बनाया था, तटीय मंदिर जिसे कहते हैं, ये भी नरसिंह वर्मन द्वितीय ने बनाया था और ये मामल्यपुर में बनाया था, मामल्यपुर जिसे नरसिंह वर्मन प्रथम ने बसाया था, मामल्यपुर या महाबलीपुरम, ये मंदिर इन्होंने बनवाया था। और एक बात और, ये जो कैलाशनाथ मंदिर है इसमें पहली बार द्रविड़ शैली की सभी विशेषताएं देखने को मिलती है। यानी कि जो द्रविड़ शैली है, तो द्रविड़ शैली की शुरुआत पल्लवों के समय हुई है। तो जो पहली बार जो जितनी विशेषताएं होनी चाहिए द्रविड़ शैली की, वो सारी इस मंदिर में देखने को मिलती है। पुलकेशिन द्वितीय के द्वारा, ये सॉरी नरसिंह वर्मन द्वितीय के द्वारा बनाई इस मंदिर में। अगला प्रश्न है, पल्लव राजा नरसिंह वर्मन द्वितीय ने किस देश में एक दूतमंडल भेजा हुआ था? बताइए।
तो इन्होंने दूतमंडल भेजा था चीन में। चीन में इन्होंने एक दूतमंडल भेजा था। इसके बाद अगला प्रश्न है, पल्लव राजा नरसिंह वर्मन द्वितीय ने चीनी बौद्ध यात्रियों के लिए एक विहार का निर्माण किस जगह करवाया था? विहार होता है जहां पर बौद्ध यात्री ठहर सकें, तो बताइए कौन सी जगह थी वो? तो ये जगह थी नागपट्टनम, तमिलनाडु में है ये, तमिलनाडु, यहाँ पर बनवाया था एक विहार। नरसिंह वर्मन प्रथम की उपाधि क्या थी बताइए? नरसिंह वर्मन प्रथम, देखिए मैंने आपको बताया सबसे प्रतापी राजा थे पल्लव वंश के, ठीक है। तो पल्लव वंश के प्रतापी राजा थे, इनकी उपाधि थी वातापी कोंड। हम सब जानते हैं वातापी कोंड क्योंकि पुलकेशिन द्वितीय को हराया था, वातापी कोंड इनकी इसलिए उपाधि थी। एक और उपाधि थी इनकी, वो थी महामल्ल, इनकी उपाधि महामल्ल भी थी नरसिंह वर्मन प्रथम की। आगे देखिए, पल्लव शासक नरसिंह वर्मन द्वितीय जो कला स्थापत्य में महत्वपूर्ण योगदान देते हैं, के दरबारी कौन थे बताइए? तो इनके दरबारी थे दंडी, जिनका नाम था दंडी। और मैं कुछ दरबारी यहाँ पर फिर लिख देता हूँ। सिंह विष्णु के दरबारी थे भारवी, सिंह विष्णु मैंने आपको बताया पल्लव वंश के संस्थापक। कालिदास चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबारी थे, जिन्हें विक्रमादित्य भी कहा जाता है। रवि कीर्ति पुलकेशीन द्वितीय के दरबारी थे, प्रतापी शासक थे चालुक्य वंश के पुलकेशीन द्वितीय, तो ये याद रख सकते हैं आप। दंडी द्वारा लिखित प्रसिद्ध पुस्तक का नाम क्या है? दंडी आपने देखा नरसिंह वर्मन द्वितीय के दरबारी हैं, हमने अभी देखा, इन्होंने एक पुस्तक भी लिखी थी, बताइए उस पुस्तक का नाम। तो इस पुस्तक का नाम था दस कुमार चरित। दस कुमार चरित इनकी लिखी हुई महत्वपूर्ण पुस्तक थी। और इसके अलावा देखिए मत्तविलास प्रहसन, ये किनकी लिखी हुई थी? महेंद्र वर्मन प्रथम की, महेंद्र वर्मन प्रथम की, पल्लव शासक। और मेघदूतम आप जानते ही हैं कालिदास की लिखी हुई प्रसिद्ध पुस्तक है कालिदास की। और किरातार्जुनीयम ये भारवी ने लिखी थी, भारवी जो सिंह विष्णु के दरबारी थे उन्होंने, हम पढ़ चुके हैं इस बारे में। अगला प्रश्न है, पल्लवों की राजभाषा क्या थी? बताइए पल्लवों की राजभाषा क्या थी? तो पल्लवों की राजभाषा थी संस्कृत, हम इस बारे में जान चुके हैं संस्कृत। पल्लवों की भी भाषा थी संस्कृत, गुप्त की थी, कुषाणों की थी, इसके अलावा चालुक्यों की भी राजभाषा संस्कृत थी। अगला प्रश्न है, नरसिंह वर्मन द्वितीय ने कौन सी उपाधि धारण की? यहाँ बात नरसिंह वर्मन प्रथम की नहीं है, वातापी कोंड और महामल्ल, यहाँ पर है नरसिंह वर्मन द्वितीय। अब बताइए आप, तो नरसिंह वर्मन द्वितीय जो पल्लव शासक थे, इनकी उपाधि थी राजसिंह की उपाधि। राजसिंह शैली में रखे गए हैं इनके मंदिरों को, इसलिए इनकी उपाधि है राजसिंह। इसी कारण राज सिंह शैली में इनके मंदिरों को रखा गया है। वातापी कोंड और महामल नरसिंह वर्मन द्वितीय की है, सॉरी प्रथम की है, नरसिंह वर्मन प्रथम जो प्रतापी शासक हैं। और मदुरे कोंड आपको बताया था प्रांतक प्रथम, चोल शासक था प्रांतक प्रथम, जो कि कृष्ण तृतीय से एक युद्ध हारा था, तकोलम का युद्ध। आगे आएगा तब भी देखेंगे। अगला देखिए, दक्षिण भारत के किस मंदिर में पहली बार द्रविड़ शैली की सभी विशेषताएं देखने को मिलती हैं? इस प्रश्न को मैं पीछे बता चुका हूं, आप बताइए कि आंसर क्या है। तो इसका आंसर है कैलाशनाथ मंदिर, कैलाशनाथ मंदिर। और इसको किसने बनवाया था? नरसिंह वर्मन द्वितीय ने। नरसिंह वर्मन द्वितीय, मैंने आपको बताया था ये नरसिंह वर्मन द्वितीय कला स्थापत्य में इनका जो काल था बहुत ही महत्वपूर्ण था, बहुत ही योग्य थे ये। तो ये मंदिर आप पिक्चर में यहाँ देख सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत मंदिर है ये। कांची में बैकुंठ पेरुमल मंदिर का निर्माण किस शासक ने करवाया था बताइए? तो इस मंदिर का निर्माण कराया था अगले शासक नंदी वर्मन द्वितीय ने, नंदी वर्मन द्वितीय, बैकुंठ पेरुमल मंदिर। और ये भगवान विष्णु का मंदिर है। विष्णु भगवान की अलग-अलग मुद्राएं इसमें हैं। कहीं पर ये भगवान विष्णु शेषनाग पर लेटे हुए हैं, इस प्रकार दीवारों पर इनके अलग-अलग चित्र देखने को मिलते हैं। यहाँ पर देखिए जो कैलाशनाथ मंदिर दिखाया गया है कांची का, और कांची का बैकुंठ पेरुमल मंदिर भी दिखाया गया है। मैंने आपको बताया था कि कांची के कैलाशनाथ मंदिर में जो द्रविड़ शैली है उसकी सभी विशेषताएं देखने को मिलती हैं, लेकिन अगर परिपक्व स्थिति देखें हम, द्रविड़ जो द्रविड़ शैली की परिपक्व स्थिति है वो बैकुंठ पेरुमल मंदिर में देखने को मिलती है कांची के। अगर पूछ लिया जाए कि सर्वश्रेष्ठ स्थिति, ये सर्वश्रेष्ठ ये भी नहीं है, आगे जो चोल शासक आएंगे राजराज प्रथम, उनके समय एक मंदिर बनेगा, उसमें देखने को मिलेगा, जिसे बृहदेश्वर मंदिर कहते हैं। द्रविड़ शैली की सबसे अच्छी या सर्वोत्तम उदाहरण उसी को माना जाता है। बैकुंठ पेरुमल मंदिर ये परिपक्व स्थिति में था पल्लव काल में। आगे बढ़ते हैं, यही प्रश्न आगे पूछा गया। देखिए पल्लव काल में द्रविड़ शैली अपनी परिपक्व स्थिति में किस मंदिर में दिखाई पड़ती है? तो मैंने आपको अभी भी बता ही दिया, बैकुंठ पेरुमल मंदिर, यही है बैकुंठ पेरुमल मंदिर जो ये देखिए। अगला प्रश्न है, अलवार संत तिरुमल किस पल्लव शासक के दरबारी थे? 89 क्वेश्चन बताइए।
तो ये दरबारी थे नंदी वर्मन द्वितीय के, नंदी वर्मन द्वितीय। अब नंदी वर्मन अलवार लग गया तो इसका मतलब विष्णु के भक्त हो गए, और विष्णु के भक्त थे इसीलिए बैकुंठ पेरुमल मंदिर नंदी वर्मन द्वितीय ने बनवाया था। और इनके दरबारी भी देखिए तिरुमल, ये अलवार संत हैं। अगला प्रश्न है, पल्लव वंश का अंतिम शासक कौन था? बताइए आप। तो पल्लव वंश का अंतिम शासक था अपराजित वर्मन पल्लव। नाम तो अपराजित वर्मन है लेकिन पराजित हो जाते हैं, और पल्लव वंश का इसी के साथ अंत हो जाता है और आगे शुरू होगा चोल वंश। और देखिए अभी मैंने आपको बहुत से दरबारी बताए, तो कौन सा विद्वान किस शासक का दरबारी था इसका मिलान करना है। तो आप पहले अपना गैस कीजिए फिर मैं बताता हूँ। तो देखिए भारवी थे सिंह विष्णु के दरबारी, काफ़ी बार रिपीट किया है मैंने, सिंह विष्णु। अप्पर, अप्पर एक संत थे जिनके प्रभाव में आकर महेंद्र वर्मन प्रथम ने शैव धर्म स्वीकार किया था। पहले ये जैन धर्म के अनुयायी थे, तो ये सी हो गया, दो का सी। तिरुमंगई, तिरुमंगई किसके दरबारी थे? नंदी वर्मन द्वितीय के, हम अभी डिस्कस करके आए हैं थोड़ी देर पहले। और इसके बाद आता है रवि कीर्ति। रवि कीर्ति थे पुलकेशिन द्वितीय के दरबारी, जिन्होंने ऐहोल अभिलेख लिखा था, याद कीजिए। और दंडी किसके दरबारी थे? नरसिंह वर्मन द्वितीय के, जिन्होंने दस कुमार चरित पुस्तक लिखी थी। अगला प्रश्न है कि गुप्त, गुप्तोत्तर काल के दौरान दक्षिण भारत में किस शैली के मंदिरों का निर्माण हुआ? ये हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, आप बताइए। गुप्तोत्तर काल के दौरान दक्षिण भारत में जो मंदिर बने वो किस शैली के थे? तो ये थे द्रविड़ शैली के। मैंने आपको अभी बताया भी था भारत का मैप बनाकर इस तरह, जैसे ये गुजरात क्षेत्र है, तो देखिए सॉरी ये मैप थोड़ा आड़ा टेढ़ा बन गया। इसमें देखिए जो विंध्य पर्वत है, जो विंध्य पर्वत है उसके ऊपर जो मंदिर थे उत्तरी भारत में वो बने थे नागर शैली में, नागर शैली। और जो विंध्य पर्वत और कृष्णा नदी के बीच थे वो थे बेसर शैली के मंदिर, बेसर। और कृष्णा नदी के दक्षिण में जो भारत पड़ता है उसके थे द्रविड़ शैली के मंदिर। तो यहाँ बने थे द्रविड़ शैली के मंदिर। तो जो पल्लवों ने बनवाए वो भी द्रविड़ शैली के मंदिर थे पल्लवों के, और जो चोलों के मंदिर थे वो भी द्रविड़ शैली के थे। बल्कि पल्लवों के समय जो द्रविड़ शैली के मंदिर बने उनसे भी अच्छे मंदिर थे चोलों के। और बेसर शैली के मंदिर ये किसने बनवाए थे? ये बनाए थे चालुक्यों ने। चालुक्यों के जो भी मंदिर हैं वो बेसर शैली में हैं, चाहे पत्ता दक्कल हो, ऐहोल हो या बादामी हो, वो सब बेसर शैली में है। और आप जानते हैं उत्तर भारत में, जैसे उत्तर भारत के मंदिर हैं चंदेलों के बनाए, खजुराहो मंदिर, ये सब किसमें है? नागर शैली में। तो इसके आगे बढ़ते हैं, दक्षिण भारत में मंदिरों, मंदिर निर्माण की द्रविड़ शैली की शुरुआत किस समय होती है? तो ये तो आसान क्वेश्चन है, बताइए।
तो ये होती है पल्लव वंश के समय, और उसके बाद चोल इसका सबसे अच्छा विकास करते हैं। अगला है, पल्लव वास्तुकला को चार भागों में किस यूरोपीय विद्वान ने विभाजित किया, बताइए। तो ये किया था पर्सी ब्राउन ने, पर्सी ब्राउन। इन्होंने महेंद्र वर्मन शैली रखी थी, महेंद्र वर्मन शैली मैंने आपको बताया था, और इन्होंने मंडप प्रकार के मंदिर बनवाए थे। फिर था मामल्यपुर शैली, मामल्यपुर शैली, ये इनके पुत्र थे नरसिंह वर्मन द्वितीय, उन्होंने उनके मंदिर इसने मामल्यपुर शैली के अंतर्गत रखा। फिर आए थे राजसिंह मंदिर, राजसिंह शैली, सॉरी राजसिंह शैली में कौन से मंदिर थे? नरसिंह वर्मन द्वितीय के जो मंदिर थे उनको, क्योंकि राजसिंह उनकी उपाधि थी। और फिर था नंदी वर्मन शैली, जिसमें नंदी वर्मन द्वितीय के मंदिर रखे गए थे। अगला देखिए, यूरोपीय विद्वान पर्सी ब्राउन के अनुसार पल्लव वास्तुकला में मामल्य शैली किस राजा से संबंधित है? अभी मैं बताया है, आप बताइए, गैस कीजिए। तो ये है नरसिंह वर्मन प्रथम, नरसिंह वर्मन प्रथम जो प्रतापी राजा थे, वातापी कोंड की उपाधि वाले, याद आया कुछ? वातापी कोंड जिनकी उपाधि थी, वातापी को जीता हुआ था वातापी कोंड। तो इन्होंने मामल्यपुर शहर बसाया था, इसी वजह से इनको मामल्य शैली के मंदिरों में इनके मंदिर रखे गए हैं। और इस मामल्यपुर शैली में मंडप प्रकार के कुछ मंदिर भी शामिल किए गए हैं, और जो ये इनके द्वारा सप्त पेगोड़ा बनाया गया था उसको भी शामिल किया गया, सप्त पेगोड़ा। ये दो प्रकार के मंदिर इस शैली में रखे गए हैं। अगला है, राजसिंह शैली में किस राजा से संबंधित है, या राजसिंह शैली में किस राजा द्वारा निर्मित मंदिरों को रखा गया है, बताइए। तो ये रखा गया है नरसिंह वर्मन द्वितीय, नरसिंह वर्मन द्वितीय। आप जानते हैं इन्होंने बहुत अच्छे अच्छे मंदिर बनाए हैं। कैलाशनाथ मंदिर सबसे अच्छा मंदिर है, कैलाशनाथ मंदिर इनको कांची में है। और इसके अलावा इन्होंने तटीय मंदिर भी बनवाया था, तटीय मंदिर जो कि मामल्यपुर में है। तो इस प्रकार अगला अगला देखिए, चोल वंश का जिक्र करते हैं। चोल वंश का संस्थापक कौन था? विजयालय। प्रांतक प्रथम महत्वपूर्ण राजा, प्रांतक द्वितीय, राजराज प्रथम मोस्ट इंपोर्टेंट, राजराज प्रथम और राजेंद्र प्रथम, ये दो सबसे महत्वपूर्ण है इसमें। राजाधिराज प्रथम, राजेंद्र द्वितीय, अधिराजेंद्र, यहाँ जाकर चोल वंश समाप्त होता है। फिर उत्तरवर्ती चोल राजा शुरू होते हैं, कुलोतुंग प्रथम, कुलोतुंग द्वितीय और राजेंद्र तृतीय। उत्तरवर्ती राजा किन्हें कहते हैं? देखिए ये मैं आपको आगे ही बताऊंगा, हम क्विज शुरू करते हैं। चोल शासक किस वंश के सामंत थे? आंसर है पल्लव, पल्लव वंश के सामंत थे। अगला प्रश्न है, चोल वंश का संस्थापक कौन था? आप बताइए।
तो चोल वंश का संस्थापक था विजयालय, क्योंकि सिंह विष्णु पल्लव का संस्थापक था, पल्लवों का संस्थापक था। दंती दुर्ग राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक था। पुलकेशिन प्रथम चालुक्य वंश का संस्थापक था। अगला प्रश्न है, किस शासक की उपाधि मदुरै कोंड की थी? बताइए। तो मदुरै कोंड की उपाधि थी प्रांतक प्रथम की, क्योंकि इन्होंने पांड्यों की राजधानी मदुरै पर अधिकार किया हुआ था। और वातापी कोंड किसकी थी? वातापी कोंड नरसिंहवर्मन प्रथम की थी, बहुत बार आ चुका है। अगला प्रश्न है, चोल साम्राज्य की सर्वाधिक महत्वपूर्ण विशेषता क्या थी? बताइए। तो इनकी महत्वपूर्ण विशेषता थी स्थानीय स्व प्रशासन। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्थानीय स्व प्रशासन। इसमें ग्राम स्तर पर निर्णय लेने की स्वतंत्रता थी, बहुत ज़्यादा स्वतंत्रता थी चोल वंश के समय। तो ये जो स्थानीय स्व प्रशासन है, ये जैसे कई इकाइयाँ थी इसमें चोल वंश में, जैसे सबसे बड़ी इकाई थी मंडलम, उसके बाद था वलनाडु, उसके बाद था नाडु, और नाडु के बाद जो कुर्रम सबसे छोटी इकाई थी, कुर्रम या कोट्टम। तो कोट्टम में जो थी स्थानीय स्व प्रशासन, उसी को ये संबोधित किया गया है, स्थानीय स्व प्रशासन। अगला प्रश्न है कि स्थानीय स्व प्रशासन व्यवस्था की जानकारी किस अभिलेख से मिलती है? बताइए। तो ये जानकारी मिलती है उत्तर मेरूर अभिलेख से। मैंने शुरू में आपको बताया था कि चोल काल से संबंधित है उत्तर मेरूर अभिलेख, और एहोल किससे था? चालुक्य वंश से संबंधित। बांसवाड़ा और मधुवन ये हर्षवर्धन के अभिलेख हैं। हर्षवर्धन जो उत्तरी भारत के राजा थे, कन्नौज के शासक। तो उत्तर मेरूर अभिलेख से ये जानकारी मिलती है कि स्थानीय स्व प्रशासन देखने को मिलता है। किस चोल शासक के समय चोल श्रीलंका संघर्ष का आरंभ होता है? तो देखिए, चोलों के पास एक विशाल नौसेना थी, तो इस कारण श्रीलंका से भी इनका संघर्ष हो जाता है। तो वो शासक कौन थे आप बताइए। तो वे शासक थे प्रांतक प्रथम। प्रांतक प्रथम के समय मदुरै कोंड की उपाधि धारण करने वाले प्रांतक प्रथम। अगला ही प्रश्न है, तकोलम के युद्ध में चोल शासक प्रांतक प्रथम किस राष्ट्रकूट शासक से पराजित हुए? देखिए, राष्ट्रकूट जिस समय हमने पढ़ा उस समय भी मैंने इसको बताया था, तो अब आप बताइए। तो ये थे कृष्ण तृतीय। कृष्ण तृतीय। अब याद करने की कोशिश कीजिए, कृष्ण तृतीय ने दो उपाधि ली थी, मैंने वहां भी बताया था, अकाल वर्ष, कुछ याद आया? अकाल वर्ष, और एक बड़ी उपाधि थी कांची यूम तंजेयम कोंड। तंजेयम कोंड अर्थात कांची और तंजोर का विजेता। ये दो उपाधियां उसने ली थी। किसने? कृष्ण तृतीय ने, युद्ध जीत के बाद। अगला प्रश्न है, चोल वंश के किस राजा को सुंदर चोल कहा जाता था? बताइए।
तो ये कहा जाता था प्रांतक द्वितीय को, प्रांतक द्वितीय। और इन्हीं के पुत्र होंगे राजराज प्रथम, जो बहुत ही प्रतापी शासक होने वाले हैं चोल वंश में। किस दक्षिण भारतीय राजवंश के पास एक विशाल सशक्त नौसेना थी? तो ये तो मैं आपको बता ही चुका हूँ कि ये थी चोलों के पास। और इसी कारण इन्होंने क्या किया था, अपने जो जो श्रीलंका के साथ संघर्ष था उन क्षेत्रों को जीतने में इनको काफ़ी मदद मिली थी। श्रीलंका, मालदीव, इन क्षेत्रों में इन्होंने विजय हासिल की थी। दक्षिण भारत में किस राजवंश ने अपनी विशाल नौसेना के दम पर अपने साम्राज्य का विस्तार भारतीय उपमहाद्वीप के बाहर किया हुआ था, यानी कि अपने उपनिवेशिक राज्य स्थापित किए थे? बताइए। तो ये थे चोल वंश के राजा, चोल। अगला प्रश्न है, चोल साम्राज्यवाद का आरंभ किस शासक के समय देखने को मिलता है? बताइए। तो ये शुरुआत होती है राजराज प्रथम के द्वारा, जो कि राजराज प्रथम प्रांतक द्वितीय के पुत्र थे, यानी कि सुंदर चोल के पुत्र थे राजराज प्रथम। अगला प्रश्न है कि चोल राजा युद्ध विजय के पश्चात अपना विजय उत्सव कैसे मनाते थे? बताइए। तो ये अपना विजय उत्सव मनाते थे, या तो भगवान शिव का मंदिर बनवा देते थे या भगवान विष्णु का मंदिर बनाते थे, यानी कि एक और तीन जिस ऑप्शन में है वही है सही, यानी कि ऑप्शन सी। अगला प्रश्न देखिए, किस चोल राजा ने सर्वाधिक सर्वप्रथम सर्वप्रथम श्रीलंका के उत्तरी भाग को जीता था? बताइए। तो ये जीता था राजराज प्रथम ने, राजराज प्रथम ने श्रीलंका के उत्तरी भाग को जीता हुआ था। और यहाँ का शासक कौन था श्रीलंका का? महेंद्र पंचम, और जो हार गया था और भाग गया था युद्ध, दक्षिण श्रीलंका भाग गया था। अगला प्रश्न है, राजराज प्रथम ने विजय उपरांत किस क्षेत्र का नाम बदलकर जगन्नाथ मंडलम या मुंडी चोल मंडलम रख दिया? बताइए। तो इन्होंने ऐसा किया था उत्तरी श्रीलंका, उत्तरी श्रीलंका का नाम बदल दिया था इन्होंने राजराज प्रथम ने। और इनका एक दूसरा नाम भी आता है अरिमोलीव वर्मन, अरिमोलीव वर्मन भी इन्हें कहा जाता है राजराज प्रथम को, ये भी ध्यान रखिए। अगला प्रश्न है, चोल राजा राजराज प्रथम द्वारा भारत के बाहर विजित क्षेत्र कौन से थे? बताइए। तो इन्होंने जीता हुआ था उत्तरी श्रीलंका को और मालदीव द्वीप समूह को, यानी कि ऑप्शन सी, सी ऑप्शन सही है क्योंकि दोनों क्षेत्रों को इन्होंने जीता हुआ था। अगला प्रश्न है, राजराज प्रथम ने उत्तरी श्रीलंका की राजधानी अनुराधापुर का नाम बदलकर क्या रख दिया? उत्तरी जो श्रीलंका थी उसकी जो राजधानी थी उसका नाम था अनुराधापुर, इन्होंने उसका नाम बदला तो क्या रखा बताइए।
तो इन्होंने रखा था पोलोनरुआ। और उत्तरी श्रीलंका का नाम क्या रखा था? मुंडी चोल मंडलम। हम पीछे कर चुके हैं मुंडी चोल मंडलम या जगन्नाथ मंडलम। चोल राजा राजराज प्रथम द्वारा किस प्रसिद्ध शिव मंदिर का निर्माण करवाया गया? तो देखिए ये मंदिर आप बताइए, फोटो में आप देख सकते हैं कि चार ऑप्शन में कौन सा सही है। तो ये मंदिर था बृहदेश्वर मंदिर, बृहदेश्वर मंदिर। इसे राज राजेश्वर मंदिर भी कहते हैं। भगवान शिव का है राज राजेश्वर मंदिर। राज राजेश्वर भगवान शिव की एक उपाधि है, इसलिए इसे राज राजेश्वर मंदिर भी कहा जाता है। अब ऑप्शन में देखिए कैलाशनाथ मंदिर आपको कई बार बताया है, किसने बनवाया था? नरसिंह वर्मन द्वितीय ने। और नंदी वर्मन द्वितीय ने कौन सा बनाया था? बैकुंठ पेरुमल मंदिर, ये भगवान विष्णु का है। और कैलाशनाथ मंदिर भगवान शिव का है और राजराजेश्वर मंदिर यानी कि बृहदेश्वर मंदिर भी भगवान शिव का है। आदि वराह बनाया था किसने? सिंह विष्णु ने। अब देखिए दक्षिण भारत के किस मंदिर को द्रविड़ शैली का सर्वोत्तम उदाहरण माना जाता है? बताइए। तो ये माना जाता है बृहदेश्वर मंदिर को, बृहदेश्वर मंदिर को माना जाता है। और इस, इसको सर्वोच्च द्रविड़ शैली की सर्वोच्च या सर्वोत्तम जो चरमोत्कर्ष स्थिति है वो इसी मंदिर में देखने को मिलती है। और पहली बार द्रविड़ शैली की सभी विशेषताएं कहाँ मिली थी? कैलाशनाथ मंदिर में। और पल्लव काल में जो, जो परिपक्व स्थिति तक पहुंची थी द्रविड़ शैली वो थी बैकुंठ पेरुमल, यानी कि सबसे अच्छा था पल्लव काल में, केवल पल्लव काल में बैकुंठ पेरुमल। लेकिन अगर ओवरऑल देखा जाए तो द्रविड़ शैली में सबसे अच्छा है बृहदेश्वर मंदिर। तो ये तीन, इन तीन मंदिरों से प्रश्न बनने के आसार रहते हैं। आगे देखिए इन तीनों मंदिरों को एक बार फिर से, कैलाशनाथ मंदिर कांची का, बैकुंठ पेरुमल मंदिर कांची का, ये भगवान विष्णु का है बैकुंठ पेरुमल, और बाकी ये दोनों भगवान शिव के हैं। राजराजेश्वर मंदिर, इनमें देखिए ये जो गुंबद है इनकी हाइट देखिए, द्रविड़ शैली की विशेषता थी कि इनकी ऊंचाई हमेशा उत्तर भारत के मंदिरों से ज़्यादा थी। चोल राजा या कलाकार राक्षसों की तरह बड़ी बड़ी कल्पनाएं करते थे और फिर उसे कल्पना को जोहरियों की तरह पूरा किया करते थे। मतलब बड़ा सोचते थे और फिर उसको बहुत ही बारीकी से, बहुत ही सावधानी से पूरा करते थे। तो ये किसने कहा था? तो ये कहा था फर्ग्यूसन ने। फर्ग्यूसन एक यूरोपीय, जो यूरोपीय विद्वान थे, और इन्होंने ऐसा कब कहा था? जब इन्होंने पहली बार राज राजेश्वर मंदिर को देखा था। राज राजेश्वर मंदिर यानी कि बृहदेश्वर मंदिर, जो कि राजराज प्रथम ने बनवाया था। अभी हमने बात की थी, यही है राज राजेश्वर मंदिर, ये वाला देखिए, इसको देखकर ये बात कही थी। अगला प्रश्न देखिए, चोल साम्राज्य का विस्तार सबसे अधिक किस शासक के समय हुआ था? बताइए।
तो ये हुआ था राज राज प्रथम के समय नहीं, राजेंद्र प्रथम। ये इनसे भी इनके पुत्र थे राजराज प्रथम के राजेंद्र प्रथम, लेकिन प्रतापी बहुत थे। इन्हें कहा गया है योग्य पिता का योग्य पुत्र, ये इनसे भी बढ़कर थे। अगला देखिए, चोल राजा राजेंद्र प्रथम ने भारतीय उपमहाद्वीप के बाहर कौन-कौन से क्षेत्र जीते थे, आप बताइए। तो देखिए, इनके पिता जो थे राजराज प्रथम, उन्होंने केवल उत्तरी श्रीलंका को जीता, लेकिन इन्होंने संपूर्ण श्रीलंका को जीत लिया। अरब सागर के द्वीपों को भी जीत लिया, बंगाल की खाड़ी शाखा में जो द्वीप थे वो भी जीत लिए, और श्री विजय साम्राज्य को भी जीत लिया। विजय साम्राज्य जो आज का इंडोनेशिया के दो द्वीप थे, और जो जावा और सुमात्रा, और इसके अलावा जो मलय द्वीप था मलेशिया का, वहाँ पर ये साम्राज्य था विजय साम्राज्य, तो इसको भी जीत लिया। इनकी ऑप्शन ई, इन सब क्षेत्रों को जीता हुआ था। आगे देखिए, राजेंद्र प्रथम ने श्री विजय साम्राज्य को किस शासक के समय जीता था? वही प्रश्न, श्री विजय साम्राज्य अभी आपको बताया, तो शासक कौन था बताइए। तो ये शासक था संग्राम कुलोतुंग वर्मन, संग्राम कुलोतुंग वर्मन, इनसे ये जीता हुआ था मलय, सावा, जावा और सुमात्रा का क्षेत्र। अगला प्रश्न है, राजेंद्र प्रथम ने कौन सा अभियान करवाया था? कावेरी अभियान, गंगा अभियान, गोदावरी अभियान या वेगई अभियान, बताइए। तो इन्होंने करवाया था गंगा अभियान, क्योंकि इन्होंने एक मंदिर बनवाया था, उसके लिए जल लेके आना था गंगा नदी से, इसलिए गंगा अभियान करवाया गया, जिसमें बहुत सारे राजाओं को पराजित करके इनका जो राजेंद्र प्रथम का जो सेनापति था वो लेके आता है बंदी बना के। तो अगला देखिए, चोल राजा राजेंद्र प्रथम ने अपनी राजधानी किसे बनाया, बताइए। तो इन्होंने अपनी राजधानी बदल दी थी, गंगई कोंड चोलपुरम को बनाया। पहले क्या थी चोलों की? तंजोर थी। और संगम काल के दौरान मैं आपको पहले ही बताया था चोलों की राजधानी थी उरेयूर, उरेयूर। और छठी शताब्दी में फिर जब दोबारा विजयालय ने चोल साम्राज्य को खड़ा किया तो हो गई थी तंजोर, और अभी राजेंद्र प्रथम ने कर दी है गंगई कोंड चोलपुरम। अगला प्रश्न है, गंगई कोंड चोलपुरम में एक तालाब चोल गंगम का निर्माण किस शासक ने कराया, बताइए। तो ये भी करवाया था राजेंद्र प्रथम ने, सॉरी राजेंद्र प्रथम डी ऑप्शन है, सी नहीं है डी, राजेंद्र प्रथम, क्योंकि इन्होंने ये राजधानी बनाई थी गंगई कोंड चोलपुरम, तो ये तालाब भी इन्होंने ही बनवाया था। चोल राजा राज राजा धीराज प्रथम और चालुक्य राजा सोमेश्वर प्रथम के मध्य कौन सा युद्ध लड़ा गया, बताइए।
तो ये युद्ध था कोप्पम का युद्ध। और मैंने आपको पहले भी बताया था जब हमने ये कल्याणी के चालुक्यों के बारे में डिस्कस किया था, सोमेश्वर प्रथम और राजा धीराज प्रथम के बीच ये युद्ध। तो इसमें राजेंद्र प्रथम के ये पुत्र थे राजा धीराज प्रथम और राजेंद्र द्वितीय। तो कोप्पम के युद्ध में क्या होता है कि राजेंद्र प्रथम ये मारे जाते हैं और उसके बाद क्या होता है, उसके बाद राजेंद्र द्वितीय मोर्चा संभाल लेते हैं, राजेंद्र द्वितीय। और सॉरी, ये सोमेश्वर प्रथम मैंने आपको कल्याणी के नहीं, ये वातापी के ही थे, वातापी के शासक थे, वातापी वंश से संबंधित नहीं, नहीं ये कल्याणी से थे, सॉरी मैं कंफ्यूज हो गया थोड़ा। ये कल्याणी के ही शासक थे सोमेश्वर प्रथम, क्योंकि सोमेश्वर वाले जितने थे कल्याणी में ही थे। सोमेश्वर प्रथम, सोमेश्वर तृतीय ने एक पुस्तक लिखी थी और सोमेश्वर चतुर्थ हम जानते हैं अंतिम राजा थे, तो ये कल्याणी के थे, कल्याणी के शासक थे। तो राजेंद्र द्वितीय क्या करता है, मोर्चा संभालता है और युद्ध जीत लेता है, जिससे सोमेश्वर प्रथम तुंगभद्रा नदी में आत्महत्या कर लेते हैं, पीछे भी जिक्र आया था। तो इसका ऑप्शन है ए। अगला प्रश्न है, कोप्पम के युद्ध में अंतिम विजय किसकी हुई? ये हम अभी भी बता ही चुके हैं कि ये अंतिम विजय राजेंद्र द्वितीय की हुई थी, क्योंकि इनके भाई राजा धीराज प्रथम तो मारे ही गए थे, तो चोलों की ये विजय हो गई थी। चोल साम्राज्य में बड़े पदाधिकारियों को क्या कहा जाता था, बताइए? तो इन्हें कहा जाता था पेरुंदनम। बड़े जो पदाधिकारी थे उन्हें पेरुंदनम कहा जाता था। किस एक चोल वंश के राजा का राज्याभिषेक युद्ध क्षेत्र में हुआ? अभी हमने देखा कि राजा धीराज प्रथम की मृत्यु होती है और राजा बन जाते हैं राजा राजेंद्र द्वितीय, और राजेंद्र द्वितीय कोप्पम के युद्ध को जीत लेते हैं, तो वहीं पर इनका राज्याभिषेक हुआ था, इसलिए राजेंद्र द्वितीय, राजेंद्र द्वितीय का राज्याभिषेक युद्ध क्षेत्र में हुआ। चोल वंश की मुख्य शाखा का अंतिम राजा कौन था, बताइए? तो इसके अंतिम राजा थे अधिराजेंद्र। अधिराजेंद्र के पास जाके चोल वंश की मुख्य शाखा समाप्त हो जाती है। अब मैं आपको बताने वाला हूँ उत्तरवर्ती चोल राजाओं के बारे में। देखिए, जो चोल थे और जो बेंगी के चालुक्य थे, इनके बीच पहले विवाह संबंध हो जाता है इससे पहले ही, और उनसे जो राजा होते हैं, उनकी जो संतानें होती हैं, वो कहलाती हैं उत्तरवर्ती चोल राजा। अब हम उत्तरवर्ती चोल राजाओं के बारे में देखेंगे, तो चलिए देखते हैं उत्तरवर्ती चोल राजाओं के बारे में। तो पहला उत्तरवर्ती चोल राजा कौन था, बताइए? तो पहला उत्तरवर्ती चोल राजा था कुलोतुंग प्रथम। कुलोतुंग प्रथम था, और कुलोतुंग प्रथम ने अपनी पुत्री का विवाह करवाया हुआ था श्रीलंका के एक राजा के साथ, ये भी याद रख सकते हैं। किस चोल शासक ने चीन में एक दूतमंडल, व्यापारिक दूतमंडल भेजे थे? तो, तो ये चोल शासक थे ऑप्शन डी राजराज प्रथम प्रतापी राजा और उनके पुत्र राजेंद्र प्रथम, और उत्तरवर्ती जो चोल राजा थे ये कुलोतुंग प्रथम, इन्होंने भी, तो इन तीनों ने भी चीन में अपने दूतमंडल भेजे हुए थे।
किस चोल शासक ने तमिलनाडु के एक शिव मंदिर के प्रांगण से भगवान विष्णु की प्रतिमा को समुद्र में फेंकवा दिया था? तो ये थे कुलोतुंग द्वितीय। कुलोतुंग द्वितीय क्या थे? ये भगवान शिव के उपासक थे और भगवान विष्णु को पसंद नहीं करते थे, इसलिए भगवान विष्णु के मंदिर की जो प्रतिमा थी उसे फेंकवा दिया समुद्र में। उसके बाद क्या होता है कि विष्णु के उपासक थे रामानुजाचार्य, उन्होंने इस मूर्ति को निकाला और तिरुपति बालाजी के नाम से गोविंद राज की इस प्रतिमा को स्थापित कर दिया आंध्र प्रदेश में। आज जो हम तिरुपति बालाजी जिन्हें बुलाते हैं वो यही हैं, गोविंद राज। उत्तरवर्ती चोल राजाओं का अंतिम राजा कौन था, बताइए। तो इनका अंतिम राजा था राजेंद्र तृतीय। बस यहीं पर उत्तरवर्ती चोल राजा का भी अंत हो जाता है। अब देखते हैं चोल राजाओं की जो अन्य क्वेश्चन। राजेंद्र प्रथम, जो मैंने आपको बताया सबसे प्रतापी थे, इन्होंने एक शिक्षा के लिए एक विद्यालय का निर्माण करवाया था। वो कहाँ करवाया था, मतलब किसके लिए करवाया था, उस विद्यालय में कौन सी शिक्षा के लिए करवाया था, बताइए। तो ये थी वैदिक साहित्य और दर्शन, इनकी वहाँ पर वैदिक साहित्य और दर्शन का अध्ययन होगा, इसलिए ये बनवाया। चोल साम्राज्य के विभाजन में सबसे छोटी इकाई क्या थी? मैंने आपको बताया भी था, बताइए। मंडलम था, वलनाडु था, नाडु था या कोट्टम था? तो ये था कोट्टम या कुर्रम, सबसे छोटा। और मंडलम क्या था? सबसे बड़ी इकाई, सबसे बड़ी। आपको पता होगा कि जो चोल राजा थे राजराज प्रथम, राजराज प्रथम, इन्होंने उत्तरी श्रीलंका को जीता था। मान लीजिए ये उत्तरी श्रीलंका का ये भाग जीता था, तो इन्होंने इसका नाम रख दिया था मुंडी चोल मंडलम, मुंडी चोल मंडलम, या इसका एक और नाम था मुंडी चोल मंडलम या जगन्नाथ मंडलम। हाँ, तो मंडलम क्या हो गया, ये सबसे बड़ी इकाई होगी। उनका राज्य, जैसे आज हमारा देश भारत है तो उसमें राज्यों को देखें तो मंडलम कहा गया, और उससे नीचे जिलों को वलनाडु कह दें, और तहसील को नाडु, और गाँवों को कुर्रम या कोटम। तो इस प्रकार ये एक हिसाब से उसका राज्य था, तो इसको मंडलम कहा जाता। सबसे बड़ी इकाई थी मंडलम, और सबसे छोटी थी कोट्टम या कुर्रम। उत्तर मेरूर अभिलेख किस शासक के समय काल का अभिलेख है, बताइए। तो ये अभिलेख है परांतक प्रथम के समय काल का। ये वही हैं जो तकोलम के युद्ध में हारे थे कृष्ण तृतीय से, आपको कुछ याद आया? और कृष्ण तृतीय ने उपाधियां भी ली थी दो, अकाल वर्ष और कांचीयूम तंजयम कोंड की। तो वही थे ये परांतक प्रथम। अगला है, चोल शासकों के समय अग्रहार या ब्रह्मदेय किस प्रकार की भूमियों को कहा जाता था या गांवों को कहा जाता था, बताइए। तो ये कहा जाता था ब्राह्मणों को जो दान में दी हुई भूमि या गांव थे उनको। अगला है, दक्षिण भारत में विदेशी व्यापार से जुड़ी हुई संस्थाएं कौन सी थी, बताइए।
तो ये संस्थाएं थी नाना देसी और अजवणम श्रेणी, यानी कि ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, द्रविड़ शैली का सर्वश्रेष्ठ विकास या चरमोत्कर्ष स्थिति किस काल में देखने को मिलती है? बताइए। तो ये देखने को मिलती है चोल काल में। चोल काल में बृहदेश्वर मंदिर इसका सबसे अच्छा उदाहरण है, हम पीछे बात कर चुके हैं। चोल शासकों के काल को किस साहित्य का स्वर्ण काल कहा जाता है? बताइए। तो ये कहा जाता है तमिल साहित्य का, क्योंकि तमिल साहित्य बहुत अच्छे और बहुत ज़्यादा मात्रा में इस काल में लिखे गए थे, चोल काल में। अगला प्रश्न है कि जो दक्षिण भारत के संतों के गीतों का उल्लेख है वो किस पुस्तक में मिलता है? बताइए। तो ये मिलता है देवारम पुस्तक में। देवारम या तेवारम कुछ भी लिखा आ सकता है, तेवारम भी आ सकता है। अगला प्रश्न देखिए कि तमिल साहित्य में कितने रत्न देखने को मिलते हैं? बताइए। तो तमिल साहित्य में त्रिरत्न यानी कि तीन रत्न देखने को मिलते हैं। और तीन कौन से कौन से हैं ये अभी मैं आपको बता दूंगा। देखिए, कंबन, ओटकुट्टन और पुलगेंदी, ये तीन रत्न थे तमिल साहित्य में। तो अब बताइए तीनों रत्नों में से रामायण का अनुवाद रामावतारम नाम से किसने करवाया था? बताइए। तो ये करवाया था कंबन ने। मैंने शुरुआत में भी एक बार जिक्र किया था कंबन का। तो कंबन ने तमिल भाषा में इसको लिखा था रामायण को रामावतारम नाम से। गंगई कोंड की उपाधि किस एक चोल शासक की है? तो ये है राजेंद्र प्रथम, जिन्होंने गंगा अभियान करवाया था। याद कीजिए, गंगा अभियान करवाया था, गंगई कोंड चोलपुरम राजधानी बनाई थी, तो इन्होंने गंगई कोंड की उपाधि ली, चोल शासक। चोल शासक के समय भेलाल जाति के धनी किसानों का राज्य की किस इकाई के कामकाज में अच्छा खासा नियंत्रण हासिल था? बताइए। तो ये थी नाडु। सबसे छोटी कोट्टम थी, कोट्टम या कुर्रम से थोड़ी बड़ी इकाई थी नाडु। तो नाडु के कामकाज में अच्छा खासा इनका योगदान था। और चोल राजा जो थे वो वेलाल जाति के इन किसानों को सम्मानित करते थे, उपाधियां भी देते थे। जे मुवेद वेलन की उपाधि देते थे। मुवेद वेलन का अर्थ होता है तीन राजाओं को सेवा प्रदान करने वाली जाति या वेलन किसान, मुवेद वेलन की उपाधि देते थे। और एक और उपाधि थी अरैयार, अरैयार की उपाधि भी इनको देते थे। किनको? वेलाल जाति के जो धनी किसान थे। अगला देखिए, दक्षिण भारत की किसकी समय काल की कांस्य प्रतिमा इस संसार की सबसे उत्कृष्ट कांस्य प्रतिमाओं में गिनी जाती है? बताइए कि किस वंश की प्रतिमाएं थी?
तो ये थी चोल वंश की प्रतिमाएं। मूर्तियां या प्रतिमाएं लुप्त मोम तकनीक से बनाई जाती थी, लुप्त मोम तकनीक इस्तेमाल की जाती थी। इसमें क्या होता था, एक जैसे मोम भर दिया जाता था, उसके अंदर मोम का एक ढांचा बना लिया जाता था, उसमें फिर इसको डाला जाता था कांसे को पिघलाकर, और उसके बाद मोम उसमें से पिघल जाता था, ऐसा ही कुछ था। तो इसी कारण ये प्रतिमाएं बहुत उत्कृष्ट थी। अगला प्रश्न है, चोल काल में भूमि कर उपज का कितना भाग था? बताइए। तो ये था एक बटा तीन भाग, एक बटा तीन भाग था। तमिलनाडु के चिंगलपुट जिले में उत्तर मेरूर अभिलेख से चोलकालीन किन किन बातों का पता चलता है? बताइए। तो इस उत्तर मेरूर अभिलेख से ब्राह्मणों की सभा का संगठन कैसा होता था, सिंचाई के कामकाज, बाग बगीचे, मंदिर इत्यादि के लिए सभा बनती थी, इन और समितियां बनती थी, इनकी जानकारी मिलती है। तो उपरोक्त सभी इन बातों का पता चलता है। अगला प्रश्न है, चोल साम्राज्य में छोटे पदाधिकारियों को क्या कहा जाता था? बताइए। तो हम इससे पहले डिस्कस कर चुके हैं कि पेरुंदनम जो थे ये बड़े अधिकारी कहलाते थे, बड़े अधिकारी, और छोटे अधिकारी क्या थे? सिरुंदनम। तो सिरुंदनम कहा जाता था छोटे पदाधिकारियों को। अगला प्रश्न है, चोल अभिलेख में वेलन वगई किस प्रकार की भूमि को कहा जाता था? बताइए। तो ये थी गैर ब्राह्मण किसानों की स्वामी की भूमि, यानी कि जो गैर ब्राह्मण किसान थे किसान थे वो जिस भूमि के स्वामी थे उस भूमि को कहा जाता था। चोल अभिलेख खो में साला भोग किस प्रकार की भूमि को कहा गया है? साला भोग, तो ये कहा गया है किसी विश्वविद्यालय के रखरखाव के लिए दी गई भूमि, साला भोग। अगला प्रश्न है, चोल अभिलेखों में पल्ली चद्दम किस प्रकार की भूमि को कहा गया है? तो पल्ली चद्दम कौन सी भूमि होती थी बताइए। तो ये थी जैन संस्थाओं को दान में दी हुई भूमि, वो कहलाती थी पल्ली चद्दम भूमि। अगला प्रश्न है, चोल काल का सांस्कृतिक सार या निचोड़ किसे कहा जाता है? बताइए। चार ऑप्शन आपके सामने हैं, बृहदेश्वर मंदिर, गंगई कोंड चोलपुरम का शिव मंदिर, नटराज प्रतिमा या तमिल साहित्य। तो ये कहा जाता था नटराज प्रतिमा को, बहुत ही उत्कृष्ट प्रतिमा है नटराज प्रतिमा, इसको कहा गया है सांस्कृतिक सार। अगला देखिए, चोल काल का सबसे महत्वपूर्ण बंदरगाह कौन सा था? तो ये बंदरगाह था, आप बताइए।
तो ये बंदरगाह था, हमने पहले ही पढ़ा था, तटीय राजधानी थी, जो कि तमिल साहित्य के दौरान हमने बताया था कावेरीपट्टनम, ये हमेशा से एक बंदरगाह था। यहीं से नौसेना, चोल जो शासकों की नौसेना थी यहीं पर डेरा डालती थी, लंगर डालती थी और यहीं से विदेशी व्यापार होता था। तो कावेरीपट्टनम बहुत ही महत्वपूर्ण बंदरगाह थी इस काल में। अब एक अंतिम प्रश्न है आपके लिए, किस एकमात्र चोल शासक का राज्याभिषेक युद्ध क्षेत्र में हुआ था? इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में मुझको दें। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए। तो इसी के साथ ये वीडियो समाप्त होती है। देखते रहिए Sindhu classes की बाकी वीडियो। धन्यवाद।